नमस्कार दोस्तों, राधे राधे। आज की वीडियो है कार्तिक मास में पालन करने योग्य नियम और उसका महत्व। नंबर वन, जो मनुष्य कार्तिक मास में रोज भगवान विष्णु जी को कमल के फूल चढ़ाता है, वह एक करोड़ जन्म के पाप से मुक्त हो जाता है। नंबर दो, जो मनुष्य कार्तिक मास में रोज भगवान विष्णु जी को तुलसी चढ़ाता है, वह हर एक पत्ते पर एक हीरा दान करने का फल पाता है। नंबर तीन, जो मनुष्य कार्तिक मास में रोज गीता का एक अध्याय पढ़ता है, वह कभी यमराज का मुख नहीं देखता। नंबर चार, जो मनुष्य कार्तिक मास में शालिग्राम शिला का दान करता है, उसे संपूर्ण पृथ्वी के दान के समान फल मिलता है। नंबर पाँच, कार्तिक मास में जो व्यक्ति पूरे मास पलास की पत्तल में भोजन करता है, वह विष्णु लोक को जाता है। नंबर छः, कार्तिक मास में तुलसी, पीपल और विष्णु जी की रोज पूजा करनी चाहिए। नंबर सात, जो मनुष्य कार्तिक मास में रोज भगवान विष्णु जी के मंदिर की परिक्रमा करता है तो उसे पग पग पर अश्वमेध यज्ञ का फल मिलता है। नंबर आठ, इस जन्म में जो पाप होते हैं वह सब कार्तिक मास में दीप दान करने से नष्ट हो जाते हैं। नंबर नौ, जो मनुष्य कार्तिक मास में रोज नाम जप करते हैं उन पर भगवान विष्णु जी प्रसन्न होते हैं। नंबर दस, जो मनुष्य कार्तिक मास में तुलसी, पीपल या आंवले का वृक्षारोपण करते हैं, वह पेड़ जब तक पृथ्वी पर रहते हैं लगाने वाला तब तक वैकुंठ में वास करता है। तो फ्रेंड्स, ये थी आज की वीडियो। आई होप आपको पसंद आई होगी। पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर न्यू आते हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे, जय माता दी।